हाय एवरीवन, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि advanced glycation end product क्या होती हैं, इनके बॉडी के ऊपर किस तरीके से इफेक्ट्स आते हैं और ये कौन-कौन से ऑर्गन्स को डैमेज कर सकती हैं और कौन-कौन सी थेरेपीज इन्वॉल्व हैं जो कि इसकी फॉर्मेशन के प्रोसेस को स्लो डाउन करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि advanced glycation end products जो हैं ये हेट्रोजनस ग्रुप है प्रोटीन्स का और लिपिड का जो कि शुगर के साथ कोवलेंटली बॉन्ड करता है मेलार्ड रिएक्शन के थ्रू। सिंपल वर्ड में मैं आपको बताऊं, सिंपल वर्ड्स में ये है कि diabetes की वजह से या यूरीमिया की वजह से जब आपकी बॉडी के अंदर हाई लेवल ऑफ शुगर जो है वो रिटेन करना शुरू कर दे आपके ब्लड के अंदर, तो वो शुगर आपकी प्रोटीन के या फैट के या फिर आपके न्यूक्लिक एसिड के अमाइन ग्रुप के साथ क्या करती है, कोवलेंटली बॉन्ड कर लेती है। जब उसके साथ कोवलेंटली बॉन्ड करती है तो प्रोटीन का स्ट्रक्चर जो है उसको ऑल्टर कर देती है। जब उसको ऑल्टर कर देती है तो वो क्या होता है जनाब, वहां पे बहुत डेंजरस किस्म के रिएक्शन स्टार्ट होना शुरू हो जाते हैं। ये advance glycation end product आपकी बॉडी के अंदर एक्यूमुलेट करना शुरू कर देती हैं। ये जब एक्यूमुलेट करना शुरू कर देती हैं तो कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेस हो सकती हैं, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज आती हैं, बनना शुरू हो जाती हैं, बॉडी में इन्फ्लामेशन होना शुरू हो जाती है, बॉडी के ऊपर ऑक्सीडेटिव stress आता है, diabetes हो जाती है, kidney आपकी फेल हो जाती है, उसके बाद आपका Brain की health जो है वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट होती है, इसकी वजह से आर्थराइटिस हो सकता है और रिप्रोडक्टिव जो है वो काफ़ी ज़्यादा इश्यूज इसकी वजह से हो जाते हैं। अब हम बायोलॉजिकली देखते हैं कि किस तरीके से गेम हो रही है। बायोलॉजिकली जब हम देखते हैं तो रिड्यूसिंग शुगर जो है वो नॉन एंजाइमेटिकली जो प्रोटीन के अमाइन ग्रुप के साथ या न्यूक्लिक एसिड के या लिपिड के अमाइन ग्रुप के साथ बाइंड करती है तो क्या होता है, तो बनती हैं स्किफ बेसिस। ये स्किफ बेसिस जो है वो एमाडोरी प्रोडक्ट्स बनाती हैं, जिसकी वजह से advance glycation end product बन जाती हैं। और ये देखिए पिक्चर के अंदर भी मैंने शो किया इमेज के अंदर कि ये एक इरिवर्सिबल प्रोसेस है। अगर हम बात करें शुगर के पाथवे से, शुगर के पाथवे से बात करें तो फ्रुक्टोज बनता है और फ्रुक्टोज से आगे वो कीटोन बॉडीज और ये सारी चीज़ें बनने की वजह से रिएक्टिव अल्फा ऑक्सैल्डिहाइड बनते हैं और ये इरिवर्सिबल प्रोसेस है, ये भी आपकी advance glycation end product बनाएंगी। अगर हम लिपिड पर ऑक्सीडेशन की बात कर लेते हैं तो पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड जो है हमारी मेम्ब्रेन से ये डिटॉक्सिफाई हो जाते हैं ग्लाइऑक्सिलेज के अंदर और उसके बाद ये जी एक रिएक्शन बनता है। रिएक्शन होने के बाद फिर क्या करता है, रिएक्टिव अल्फा ऑक्सैल्डिहाइड्स बनते हैं, ये भी इरिवर्सिबल प्रोसेस है और लास्ट में ये भी बनाते हैं advanced glycation end products. अब ये जो advanced glycation end products हैं इनकी अगर हम kidney के अंदर बात करें तो क्या क्या इफेक्ट्स आते हैं। Kidney में अगर मैं बात करूं तो chronic kidney disease के अंदर AGEs की kidney ना, पहले ये बात कर लेते हैं कि kidney as a culprit act करता है advance glycation end product की फॉर्मेशन और उसकी रिटेंशन और एक्यूमुलेशन के लिए, क्योंकि kidney जो है वो advance glycation end product की फॉर्मेशन भी करवाता है और उसकी एक्यूमुलेशन भी करवाता है।
ठीक है। जब इसकी प्रोडक्शन होती है chronic kidney disease के अंदर advance glycation end product की, तो फिर उसके बाद उसकी एक्यूमुलेशन होना शुरू हो जाती है। जब उसकी एक्यूमुलेशन होना शुरू हो जाती है तो ये रिसेप्टर जो है advance glycation end product का उसको एक्टिव कर देती है, ठीक है। जब वो एक्टिवेट हो जाता है तो उसकी वजह से रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज बनती हैं। ये रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज बहुत ज़्यादा डैमेजिंग होती हैं, ये बॉडी में इन्फ्लेमेशन कॉज करती हैं एंडोथेलियल लेवल पे, ठीक है। और जो heart की वेसल्स हैं, ठीक है, उनको हार्ड करना शुरू कर देती हैं और बॉडी के अंदर प्रोटीन के स्ट्रक्चर को ऑल्टर करके उसकी रिटेंशन करवाना शुरू कर देती हैं। ये जो चिपचिपा सा मटेरियल बनता है advance glycation end product का, शुगर और प्रोटीन के साथ बाइंड करके, ठीक है, तो उसकी रिटेंशन होना शुरू हो जाती है सारी ब्लड वेसल के अंदर और डिफरेंट डिफरेंट जगह के ऊपर। अब जी देखते हैं कि इसके अंदर ग्लोमेरुलोस्क्लेरोसिस, ये एक ऐसी टर्म है जिसके अंदर आपका जो ग्लोमेरुलाई है उनकी हार्डनिंग होना शुरू हो जाती है, ठीक है। जब बॉडी के अंदर रिएक्टिव ये ऑक्सीजन स्पीशीज बनती हैं और advance glycation end products जो हैं जब बॉडी के अंदर बनना शुरू हो जाती हैं, इसकी वजह से क्या होता है, उसकी वजह से आपके नेफ्रॉन जो है उनकी डेथ होना शुरू हो जाती है, क्योंकि ये एपोप्टोसिस भी कॉज करती हैं। उसकी वजह से आपकी kidney का जो फिल्ट्रेशन रेट है वो कम होना शुरू हो जाता है। जब आपकी kidney का फिल्ट्रेशन रेट कम होना शुरू हो जाता है तो आपकी बॉडी क्या करती है, आर ए ए पाथवे को एक्टिवेट करती है। आर ए ए पाथवे है रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरॉन पाथवे, इसकी हमने पिछली वीडियो के अंदर बात भी की थी, ठीक है। इस पाथवे के जरिए क्या होता है, इसके जरिए ये होता है कि बॉडी जो है वो ब्लड का फ्लो kidney की तरफ ज्यादा करती है, ब्लड प्रेशर इंक्रीज करके। जब बॉडी kidney का की तरफ ब्लड का फ्लो ज्यादा करती है ब्लड प्रेशर इंक्रीज करने की वजह करके, और ऑलरेडी ब्लड प्रेशर इंक्रीज अगर uh, होने की वजह से ये तमाम की तमाम प्रॉब्लम्स हो रही हैं, तो क्या होगा, जो वेसल्स kidney को ब्लड प्रोवाइड करती हैं उनकी हार्डनिंग हो जाएगी। जब उनकी हार्डनिंग हो जाएगी तो ब्लड का जो फ्लो है वो कम हो जाएगा। जितनी ऑक्सीजन और जितना ब्लड कम मिलेगा kidney को, kidney को फूड कम मिलेगी, तो kidney जो है उसका साइज छोटा हो जाएगा, वो श्रिंक होना शुरू हो जाएगी। उसको हम कहते हैं kidney की जी एट्रोफी हो गई। और जो kidney का जो स्ट्रक्चर है वो भी ख़राब होना शुरू हो जाएगा। छोटे छोटे फिब्रोसिस जो हैं वो वहाँ पे जो है फिब्रोसिस का प्रोसेस हो जाएगा और फिब्रॉइड बनना शुरू हो सकते हैं, उसकी वजह से जो है वो हो सकती है। पोलीसिस्टिक जो किडनीज हैं वो हो सकती हैं। और ये प्रोसेस जो है ये ट्रिगर होता है टाइप टू diabetes की वजह से, ठीक है, और यूरीमिया की वजह से। यूरीमिया क्या है? यूरिन के अंदर जब प्रोटीन के लेवल आपको हाई नजर आने शुरू हो जाते हैं तो उसको हम कहते हैं यूरीमिया। इसकी वजह से बॉडी के ऊपर भी आती है। अब हम बात कर लेते हैं कि इसके जो है पाथवे किस तरीके से होता है। जब advance glycation end product बनती हैं chronic kidney disease के अंदर, तो advance glycation end product की अक्यूमुलेशन और उसकी फॉर्मेशन का प्रोसेस जो है वो chronic kidney disease को ट्रिगर करता है। जब वो ट्रिगर होती है तो फिर AGEs का और सिंथेसिस होता है और इनकी एक्यूमुलेशन और होती है और फिर chronic kidney disease की प्रोग्रेशन और ज़्यादा होना शुरू हो जाती है। जब उसकी प्रोग्रेशन ज़्यादा होती है तो जब वो मसल्स के अंदर जाके जहाँ पे वो जम जाती है, जहाँ पे वो एक्यूमुलेट होती है, तो उन मसल्स को वो लूज़ करना शुरू कर देती है और उनका स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है और वो डिप्लीट होना शुरू हो जाता है। और फिर उसके अंदर इवेंचुअली आपको क्या होगा कि आपका जीएफआर कम हो जाएगा और क्रिएटिनिन का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और बॉडी के अंदर यूरिया की रिटेंशन भी बढ़ जाएगी। नेक्स्ट हम इसकी बाकी बॉडी के ऊपर देख लेते हैं advance glycation end products के इफेक्ट्स किस तरीके से आते हैं। अगर advance glycation end product की बात करें तो फीमेल इनफर्टिलिटी के अंदर ये बड़ा की रोल प्ले करते हैं। फीमेल इनफर्टिलिटी के अंदर जो हार्मोन डिसऑर्डर है वो कॉज करेंगे, पॉलीसिस्टिक ओवरीज हो सकती हैं उसकी वजह से, ठीक है, एंडोथेलियल इंजरी हो सकती है। अगर मेल के अंदर बात करें तो लो स्पर्म क्वालिटी होगी, स्पर्म का काउंट कम हो जाएगा और टेस्टिकुलर डिसफंक्शन हो सकता है और इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो सकता है, पुअर लिबिडो हो सकता है, सेक्सुअल एक्टिविटी जो है उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो कम हो सकती है। उसके बाद AGEs की अगर हम बात करें गेस्टेशनल diabetes मेलाइटिस के अंदर, तो ये उसको ट्रिगर करती हैं AGEs, और जब उसको ट्रिगर करती हैं तो पुअर प्रेगनेंसी आउटकम होता है, एम्ब्रियोनिक टॉक्सिसिटी हो सकती है या और भी इसकी वजह से इफेक्ट्स आ सकते हैं। और समटाइम तो ऐसा होता है कि प्रेग्नेंट ही होना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। अब इसके बाकी बॉडी के ऊपर दूसरी तरफ अगर हम देखें तो जिस तरह मैंने बात की कि बॉडी के ऊपर ऑक्सीडेटिव stress आता है, फ्री रेडिकल डैमेज होता है, ठीक है, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज बनने की वजह से, तो उसकी वजह से फिर बॉडी के अंदर cancer की तरफ ये काफ़ी ज़्यादा चांसेस उसके बढ़ जाते हैं, आर्थराइटिस के चांसेस बढ़ जाते हैं, diabetes हो जाती है, उसके बाद आर्थरोस्क्लेरोसिस हो सकता है, हार्डनिंग ऑफ आर्टरीज और Brain की अल्जाइमर डिजीज भी हो सकती है। अगर diabetes induced advance glycation end products हैं तो अगर जिस तरह से मैंने आपको बताया कि वो शुगर के साथ जब बाइंड करती हैं प्रोटीन्स या फिर उनके अमाइन ग्रुप ऑफ प्रोटीन या लिपिड या न्यूक्लिक एसिड, तो एक शुगर के जो प्रोटीन का स्ट्रक्चर है उसको आल्टर कर देती हैं। जब उसको आल्टर कर देती हैं, मैं डिफरेंट जगह के ऊपर जाके वो जमना शुरू हो जाती हैं, वहाँ पे एक्यूमुलेट करना शुरू हो जाती हैं। अगर वो आपके Brain की वेसल्स के अंदर जाके एक्यूमुलेट करें और diabetes इंड्यूस हो तो डायबिटिक न्यूरोपैथी हो सकती है, ठीक है। अगर वो आपकी आईज के अंदर, आपके लेंस में जाकर एक्यूमुलेट करना शुरू कर दे diabetes इंड्यूस है अगर वो, तो फिर क्या होगी, डायबिटिक रेटिनोपैथी। अगर नेफ्रॉन्स के अंदर, जिस तरह से हमने पीछे बात की है, नेफ्रॉन्स के अंदर वो जाके एक्यूमुलेट करना शुरू हो जाए, उनके नेफ्रॉन का जो है उनकी डेथ कॉज करना शुरू कर दे, उनका नंबर कम हो जाए, आपके ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट को वो कम कर दे, तो फिर क्या होगी ये, जैसे कि chronic kidney disease में होता है, diabetes, diabetes इंड्यूस्ड है तो डायबिटिक नेफ्रोपैथी, ठीक है। इसी तरह से heart के साथ है कि अगर heart की वेसल्स के अंदर जाके वो एक्यूमुलेट करना शुरू कर दे, अथेरोस्क्लेरोसिस कर दे, उसकी हार्डनिंग करवाना शुरू कर दे, तो उसको हम कहेंगे ये डायबिटिक कार्डियोपैथी है, डायबिटिक इंड्यूस्ड है अगर ये। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि आपकी diet का क्या रोल है advanced glycation end products की फॉर्मेशन के अंदर। जब आप प्रोसेस फूड बहुत ज़्यादा लेते हैं, जब आप फास्ट फूड खाते हैं, बहुत ज़्यादा सॉल्ट की क्वांटिटी लेते हैं, जब आप बहुत ज़्यादा कार्ब्स खाते हैं और उनको प्रोटीन के साथ कंबाइन करते हैं, और लिपिड को जब आप जो है कार्ब्स के साथ कंबाइन करते हैं, सैचुरेटेड फैट्स आप बहुत ज़्यादा लेते हैं, हाई लेवल ऑफ शुगर वाली diet आप लेते हैं, जिस तरह से आपके ये फास्ट फूड्स हैं, जिस तरह से आपके कार्बोनेटेड ड्रिंक्स हैं, ये शुगरी ड्रिंक्स हैं, जिस तरह से आपकी मिठाइयाँ वगैरह है, और ये जैसे बेकरी प्रोडक्ट्स हैं आपकी, जब आप इनकी ओवर कंजम्पशन करते हैं और जब इनके आपस में रिएक्शंस होते हैं, ठीक है, और जैसे कि मैंने पहले ही बात की है कि नॉन रिड्यूसिंग शुगर जब नॉन एंजाइमेटिकली प्रोटीन के या न्यूक्लिक एसिड के या फैट के अमाइन ग्रुप के साथ बाइंड करती हैं तो एक चिपचिपा सा मटेरियल बनता है जिसको हम advanced glycation end products कहते हैं, और ये जो है उस प्रोटीन को के स्ट्रक्चर को साथ मिलते ही जो है वो अल्टर कर देती हैं, और अल्टर करने के बाद मेटाबॉलिक डिसफंक्शन कॉज करती हैं, और diabetes के साथ ही मिलके जो है आपकी बॉडी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा बुरे इफेक्ट कॉज करती हैं। इसकी वजह से फिब्रोसिस हो सकता है, और जैसे ग्लोमेरुलोस्क्लेरोसिस मैंने पीछे काफ़ी दफ़ा इसकी बात कर ली है, और एपोप्टोसिस कहते हैं प्रोग्राम सेल डेथ को, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज बन सकती हैं, इन बॉडी में इन्फ्लेमेशन हो सकती है, cancer हो सकता है। ये जब बनती हैं advance glycation end product तो ये फिर एक्टिवेट कर देती हैं रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज को, ये एक्टिवेट कर देती हैं receptor of advance glycation end product को। जब वो एक्टिवेट हो जाता है तो फिर वो uh, जो है वेसल्स की स्टिफनिंग करवाना शुरू कर देता है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि कौन कौन सी थेरेपीज अवेलेबल हैं जो कि इनकी फॉर्मेशन का प्रोसेस जो है उसको स्लो डाउन कर देंगी। क्योंकि मैंने सबसे पहले जो डिस्कस किया था फॉर्मेशन के बारे में, वहाँ पे मैंने आपको बताया बताया था कि ये advance glycation end products बनना ये एक इरिवर्सिबल प्रोसेस है, ठीक है, और ये बनती भी रहती हैं, आपकी बॉडी से निकलती रहती हैं। लेकिन जब ये आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा बनना शुरू हो जाएं और एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाएं तो फिर ये आपके जो बा, बाकी ऑर्गन्स हैं उनके फंक्शन को डिस्टर्ब करती हैं काफ़ी ज़्यादा। जैसे aging का प्रोसेस भी इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा स्पीड अप होता है। जितने ज़्यादा advance glycation end products बनती हैं उतना आपका सेलुलर डिसफंक्शन होना शुरू हो जाता है। आपकी जो चेहरे की स्किन है उसके ऊपर रिंकल आती हैं, आपका aging का प्रोसेस स्पीड अप हो जाता है, आपकी स्किन डल होना शुरू हो जाती है। ठीक है, तो अभी हम थेरेपीज डिस्कस कर लेते हैं। थेरेपीज में हम ये बात करेंगे, सबसे पहली जो थेरेपी है उसमें यह है कि advance glycation end product और रिएक्ट और जो रिसेप्टर है advance glycation end products का, उसके सिग्नलिंग ब्लॉकर्स दिए जाते हैं। ठीक है, या या फिर सेकंड में ये सेकंड थेरेपी हमारे पास ये अवेलेबल है कि AGEs के इनहिबिटर दिए जाते हैं। जैसे डायबिटिक है तो फिर मेटफॉर्मिन वगैरह या पायरिडॉक्सामाइन वगैरह या बेनफोटामाइन वगैरह, इस तरह की चीज़ें दे दी जाती हैं। बाकी मैंने काफ़ी चीज़ें यहाँ पे मेंशन भी की हुई हैं। और तीसरी हमारे पास जो है वो AGEs के क्रॉस लिंक ब्रेकर्स दे दिए जाते हैं, जो कि वो लिंक करती हैं। मैंने आपको बताया कि वो स्ट्रक्चरल अनॉमलीज कॉज कर देती हैं, स्ट्रक्चरल डिफेक्ट्स आ जाते हैं, तो उनके जो क्रॉस लिंक बनते हैं, क्योंकि जितनी ज़्यादा वो क्रॉस लिंक बनाती जाएंगी उसकी उतना ही उनका स्ट्रक्चर जो है कॉम्प्लेक्स होता जाएगा और उनको ट्रीट करना मुश्किल होता जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास जो है जो कुछ फाइटोकेमिकल्स हैं जो कि प्रोटीन glycation के इनहिबिटर्स होते हैं, वो इंड्यूस कर दिए जाते हैं और कुछ ऐसे सप्लीमेंट दे दिए जाते हैं जो कि advanced glycation end products के इनहिबिटर्स हों और उनकी जो लिंक्स हैं उनको ब्रेक करना शुरू कर दें, उनका जो सिग्नलिंग का पाथवे है उसको हिंडर करना शुरू कर दें, उसको ब्लॉक करना शुरू कर दें। ठीक है, और ये आज का हमने डिटेल लेक्चर डिस्कस किया है advance glycation end products के बारे में। अगर आपको नेक्स्ट इसके ऊपर लेक्चर चाहिए, ठीक है, और आपको चाहिए, आप चाहते हैं कि एक पूरी हम डिटेल्ड वीडियो बनाएं कि इसके diabetes के ऊपर किस तरीके से इफेक्ट्स हैं, ठीक है, इसकी वजह से diabetes क्या क्या प्रॉब्लम्स बॉडी के अंदर कॉज करती है, तो हम वो भी डिस्कस कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि advanced glycation end products के Brain पे क्या इफेक्ट हैं, kidney पे क्या इफेक्ट हैं, लिवर पे क्या इफेक्ट हैं, उसके स्किन के ऊपर क्या इफेक्ट हैं, और इन सब के ऊपर अलग अलग डिटेल्ड वीडियोस बनाई जानी चाहिए, तो उसको भी कमेंट के अंदर ज़रूर डिस्कस कीजिएगा।